आपको अपना सिर उत्तर की ओर क्यों नहीं रखना चाहिए? मान लेते हैं, आपको पता है कि पृत्वी में एक उत्तरी ध्रूव है और एक दक्षनी ध्रूव है, यानि ये चुम्बकी केंद्रे. और आप ये भी जानते हैं कि धर्ती के पूरे भूखन्ड, पूरे महाध्वीब, धीरे-धीरे उत्तर की ओर खिसक रहे हैं, वो चल रहे हैं. आप जानते हैं? भूवी ग्यान से आप कम से कम ये तो जानते ही हैं कि सारे भूखन्ड खिसक रहे हमालय की परवत श्रेणिया कैसे बनी, हिमालय परवत, मानसरोवर, आपको मानसरोवर में समुद्र की सीपिया मिलेंगी, क्योंकि किसी वक्त वो समुद्र के लेवल पर थी. आज ये 15,600 फुट की उचाई पर है तो ये जील वहां कैसे पहुँची एक समय ये समुद्र के लेवल पर थी और आज वहां पहुँच गई है क्योंकि असल में पूरा भारती उप महाध्वीब सेंट्रलेशन प्लेट से टकरा रहा है और इसी वज़े से हिमालाय के पहाड अब भी उचे होते जा रहे हैं ये बस उठते जा रहे हैं एक टकराव के कारण आपने कारों का धेर लगना देखा है? बस वैसे ही है भारत भी टकरा रहा है भारत हर साल लगभग 1.2-3 सेंटिमीटर छोटा हो रहा है मुझे बिल्कुल सही आकड़ा नहीं पता लेकिन ये लगभग उस रेंज में है हर साल भारत 1.2-3 सेंटिमीटर का इलाका खो रहा है क्योंकि ये हिमालय श्रिंकला से टकरा रहा है और वहाँ पर धेर लग रहा है क्योंकि उत्तरी ध्रूफ का चुम्बकी आकर्शन धीरे-धीरे सारे भूखंडों को ऊपर खींच रहा है तो इतना विशाल चुम्बकी आकर्शन जिससे महादवीप ऊपर खिसक रहे है उस तरह का चुम्बकी खिचाव लगातार पूरे गलोब में कायम है मान लीजे आपको थोड़ा से एनीमिया है अगर आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपके लिए क्या प्रस्क्राइब करेंगे तो इसका मतलब यह आपके खून का एक महतुपून हिस्सा है तो अगर आपके शरीर में आयन तैर रहा है और मैं आपके सिर पर एक शक्तिशाली चुम्बक लगा दूँ तो हो सकता है कि धीरे धीरे खून उस दिशा में जाने लगे है ना? मान लीजे कि यह चुम्बक बहुती शक्तिशाली है तो यह खून को धीरे धीरे उपर खींचने लगेगा क्योंकि खून में आयरन मौजूद है आपके शरीर की सनरचना ऐसी है कि आपका दिल जो सर्कुलेशन सिस्टम का पंपिंग स्टेशन है वो तीन चौथाई उपर की ओर है ना कि बीचो बीच चूँकि गुरुत्वाकर्शन की उल्टे दिशा में पंप करना मुश्किल है और गुरुत्वाकर्शन की दिशा में पंप करना आसान है तो यह यहाँ है आम तोर पर जो भी खून की नसे नीचे की ओर जा रही है वो मोटी है और जो नसे उपर की ओर आ रही हैं, वो काफी पतली हैं. यहां तक पहुँचते पहुँचते, वो लगभग बाल की तरह पतली हो जाती हैं. इतनी बारीक, कि आपके मस्तिश्क का सर्कुलेशन सिस्टम ऐसा है, कि अगर उसमें एक भी बून ज्यादा चली गई, तो ब्रेन है लोगों को स्ट्रोक हो जाता है. तो अभी आप इस तरह हैं. अब आप ऐसे हो गएं. पहले ही सिस्टम में थोड़ा सा असन तुलन है, क्योंकि दिल गुरुत्वाकर्शन के प्रतिरोध को ध्यान में रखकर पंप कर रहा था. अब अचानक गुरुत्वाकर्शन का प्रतिर तो एक चीज जो आपके साथ हो सकती है, वो ये कि आपको अच्छी नीन ना आए. अगर आप अपना सर उत्तर की तरफ करके सोते हैं, तो आपकी नीन खराब हो सकती है. हर किस्म के सपने आ सकते हैं. अगर आपके उम्र ज्यादा है, तो हो सकता है कि आपको स्ट्रोक हो अगर आपका बिस्तर उसी तरह लगा हुआ है, कि आप अपना सिर उत्तर की ओर रखते हैं, तो आप मुसीबत को बुलावा दे रहे हैं। या दिन के दोरान आप अजीब हरकते करेंगे, तो तमाम चीजें होंगी क्योंकि मस्तेश्क में अधिक सर्कुलेशन हो रहा है, जब इसे नहीं होना चाहिए। गोलार्द में आप अपना सिर उत्तर की ओर मत कीजी, आप एक सुई की तरह गोल घूम सकते हैं। पूर्व सबसे अच्छा है, उत्तर पूर्व ठीक है, पश्चिम भी ठीक है, दक्षन कोई और चारा न हो तो उत्तर में बिलकुल नहीं। lastsगी में भी दोसे घटर से उत शित्तर को उना सिर 15 mile याई बान चारा नहीं।